इस मोबाइल पर मैंने मैसेज किया whatsapp पर, तो आप देखेंगे whatsapp का मैसेज यहाँ पर दिखाई दे रहा है, screen पर दिखाई दे रहा है। अगर मैं नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करूंगा तो यहाँ पर भी whatsapp का नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है। तो अगर आप चाहते हैं whatsapp के notification screen par na दिखाई दे तो ऐसी सेटिंग आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है। अब यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, आप देखेंगे यहाँ पर आपको ऐप इन्फो लिखा मिलेगा या ये वाला आई बटन होगा, दोनों में से एक सेटिंग मिलेगी, इसे आपको ओपन करना है। तो whatsapp की ऐप इन्फो की सेटिंग ओपन हो जाएगी। अगर आपको इस तरह से सेटिंग नहीं मिल रही है तो आपको एक दूसरा तरीका भी बता देता हूं। आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। सॉरी, यहाँ पर सेटिंग ओपन नहीं हो रही है, कैलेंडर ओपन हो रहा है, तो यहाँ पर हम सेटिंग को ओपन कर लेते हैं। सेटिंग ओपन हो गई है। अब यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स। ऐप्स सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी मैनेज ऐप्स, या हो सकता है ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट हो, या आपके मोबाइल की सभी ऐप्स यहाँ पर आपको दिखाई देगी। इस तरह से सेटिंग आपको मिल सकती है। तो मेरे फ़ोन में यहाँ पर मैनेज ऐप है, तो यहाँ पर मैं मैनेज ऐप्स को ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में यहाँ पर सर्च करना है whatsapp। आप सर्च करेंगे तो whatsapp आपको मिल जाएगा, इसे आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करेंगे तो whatsapp की ऐप इन्फो की सेटिंग ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी, आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी नोटिफिकेशंस। आप देख सकते हैं ये वाली सेटिंग आपको ऊपर भी मिल सकती है, मैनेज नोटिफिकेशन या अलाउ नोटिफिकेशन के नाम से। तो आपको यहाँ पर सेटिंग को ढूंढ लेना है नोटिफिकेशंस, ठीक है। यहाँ पर मैं नोटिफिकेशन सेटिंग को ओपन करता हूँ। अब यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप चाहते हैं जो screen par notification दिखाई देता है फ्लोटिंग नोटिफिकेशन, उसे ऑफ करना, यानी कि जो ऊपर आता है, यहां पर मैं आपको दिखाता हूं मैसेज करके। मैसेज मैंने किया, अब यहाँ पर मैसेज आ गया, यहाँ पर आप देख लीजिए ये मैसेज आ गया, ठीक है। ये नोटिफिकेशन को अगर हाइड करना चाहते हैं आप तो यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी अलाउ फ्लोटिंग नोटिफिकेशन, आपको इसे ऑफ कर देना है। अब मैं मैसेज करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन दिखाई नहीं देगा, ठीक है, यहाँ पर ऊपर में दिखाई देगा। यहाँ से मैं इसे हटाता हूँ, दोबारा से आपको मैसेज करके दिखाता हूँ तो आप देखेंगे मैसेज आया है, यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर ऊपर नहीं दिखाई दे रहा है, नोटिफिकेशन में दिखाई दे रहा है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसे भी आप हाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे हाइड करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी चैट्स। आप देखेंगे चैट्स के नीचे आपको सेटिंग मिलेगी शो नोटिफिकेशन। सेटिंग ऑन है, आपको इसे ऑफ कर देना है। ऑफ कर दिया मैंने। अब मैं यहाँ पर मैसेज करता हूँ तो आप देखेंगे ऊपर भी नोटिफिकेशन नहीं दिखाई देगा screen के, और नोटिफिकेशन पैनल में भी दिखाई नहीं देगा। इसी तरह से यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलती है अलाउ lock screen notification. इसे अगर आप ऑफ कर देंगे तो lock screen par भी whatsapp के नोटिफिकेशन आपको दिखाई नहीं देंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं मैसेज कर रहा हूँ तो यहाँ पर notification नहीं दिखाई दे रहे हैं स्क्रीन में। whatsapp को यहाँ से बंद कर देते हैं सेटिंग को। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, तो आप देखेंगे notification नहीं दिखाई दे रहे हैं और lock screen par भी notification नहीं दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख लीजिए, मैसेज कर रहा हूँ मैं, कोई भी notification यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। अगर दोस्तों आप पूरी तरह से ऑल notification whatsapp के बंद करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। आपको whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है, ऐप इन्फो में आ जाना है और यहाँ पर आपको notification setting में आ जाना है। अब यहाँ पर ऊपर में जो सेटिंग आपको दिखाई दे रही है शो notification, आपको इसे बंद कर देना है। तो सभी notification, ऑल notification whatsapp के बंद हो जाएंगे और screen par दिखाई नहीं देंगे। ठीक है, ऑन करेंगे दिख जाएंगे। अगर आप इन्हें ऑन करना चाहते हैं सेटिंग को ऑन भी कर सकते हैं आप, और ऑफ करना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया किस तरह से whatsapp के notification screen par नहीं दिखते हैं। अगर दोस्तों आप whatsapp call को बंद करना चाहते हैं हमेशा के लिए, वीडियो कॉल और वॉइस कॉल दोनों ही कॉल को आप बंद कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ना ये वाला video देखना है, ये video आप जरूर देख लेना। अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, video को लाइक कर देना।